Welcome back friends in my channel. So today we will see application of calculus in physics. देखिए दोस्तों, हम जो calculus सीखेंगे मैथ्स में, उसका जब तक फिजिकल सिग्निफिकेंस हम लोग नहीं समझेंगे ना, तो उसको physics में अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और जब तक अप्लाई नहीं कर पाएंगे हम लोगों को रट्टा मारना पड़ेगा, कुछ समझेंगे नहीं, थोड़ा दिमाग के ऊपर से ऊपर से जाएगा। तो वही तो फिजिकल जो सिग्निफिकेंस है, जो derivative है, integration है, वो सब का फिजिकल सिग्निफिकेंस हम लोग थोड़ा देखेंगे, जो हम लोग physics में अप्लाई कर सके। ठीक है, तो पहले ही जानते हैं फंक्शन क्या है। आप लोग बहुत सारे इक्वेशन देख चुके हैं अभी तक, जैसे कि सोच लीजिए y equals to a x square plus b x plus c, ये तो बहुत वेल नोन एक इक्वेशन है। ठीक है, फिर सोच लीजिए y equals to two x plus four. अब देखिए इसको अगर हम लोग ऐसे लिखे y equals to f of x, ये मतलब है y is a function of x। ठीक है, इसका मतलब है y x का एक फंक्शन है। कैसे फंक्शन है? तो थोड़ा एक चीज़ जानते हैं, वेरिएबल और कांस्टेंट। तो कांस्टेंट तो आप लोगों को पता ही है, जो एक से लेकर नौ डिजिट तक, सपोज दस, एक कांस्टेंट नंबर है। ठीक है, वेरिएबल क्या है? जिसका वैल्यू चेंज होता है। अब देखिए y is a function of x, इधर ये वाला सोच लीजिए वही फंक्शन है y का। ठीक है, अब x जब तक अपना एक वैल्यू नहीं देगा, y अपना कोई वैल्यू नहीं दे सकता है ये वाले इक्वेशन में। ठीक है, मतलब y function है x का। सपोज मान लीजिए x इक्वल्स टू जब जीरो हो गया, y का वैल्यू हो जाएगा चार। X इक्वल्स टू जब वन हो गया, y का वैल्यू कितना हो जाएगा, इधर y वन पुट कर देंगे तो दो और चार हो जाएगा छः। ठीक है, मतलब y x जब एक वैल्यू देगा तभी y का एक वैल्यू आएगा, मतलब y हो जाएगा x का एक फंक्शन। Y x के लिए वेट करेगा कि तुम एक वैल्यू दो, उसके बाद मैं एक वैल्यू तुमको वापस करता हूँ। अच्छा, एक हो एक, ये हो गया एक फंक्शन। अब इसके बाद हम लोग जो सीखेंगे वो है डिफरेंशिएशन। याद रखना है कि ये सब मैथ में हम लोग डिटेल में कैलकुलेट करेंगे, पर हम लोगों को इधर क्या सीखना है, हम लोगों को इधर सीखना है फिजिकल सिग्निफिकेंस। तो शुरू करते हैं डिफरेंशिएशन। हम लोग ज़्यादा अंदर नहीं घुसेंगे, सिर्फ फिजिकल सिग्निफिकेंस देखेंगे। और किसी को अगर और कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं अलग से बता दूंगा। अच्छा, अब देखिए डिफरेंशिएशन में है क्या। अच्छा, एक्चुअली ये एक प्रोसेस है, डिफरेंशिएशन हो गया एक प्रोसेस ऑफ फाइंडिंग, या ध्यान से देखिएगा, the rate of change of a function, suppose y equals to f of x। तो डिफरेंशिएशन क्या हो गया, एक प्रोसेस है। कौन सा प्रोसेस है? जो फंक्शन का जो रेट ऑफ चेंज है वो मापने के लिए, ठीक है। अब थोड़ा बहुत देखते हैं क्या है। सपोज ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, ये हो गया हमारा वाई एक्सिस। अब देखिए, सपोज एक स्ट्रेट लाइन है, आप लोग जानते हैं इसका इक्वेशन होता है y equals to m x plus c। अब देखिए, सपोज ये एक पॉइंट है x, ये है x plus delta x, coordinate है इसका। अब ये वाला पोजीशन जो है ये है y, ये वाला पोजीशन हो गया हमारा delta y, y plus delta y, okay. मतलब जब x का इतना चेंज हुआ होगा, कितना चेंज हुआ है इधर से इधर, डेल्टा x चेंज हुआ है ना, तब y का कितना चेंजेस आया है, डेल्टा y चेंजेस आया है। जो स्लोप है m जो इधर है, m एक्चुअली क्या है, m है tan थीटा। स्लोप हम लोगों को कैसे मिलता है, y बाई x करके स्लोप मिल जाता है। अब स्लोप मतलब क्या, स्लोप मतलब यही हुआ ना, rate of change of y with respect to x। Actually slope हो गया हमारा rate of change of y with respect to x, okay. अब देखिए, तो स्लोप हम लोग निकाल लेंगे, क्या करेंगे निकालने के लिए, हम लोग स्लोप इक्वल्स टू हो जाएगा हम लोगों का del y by del x. अब देखिए एक स्ट्रेट लाइन है तो स्लोप इधर जितना होगा, मतलब tan थीटा जितना होगा, tan थीटा भी निकालेंगे तो भी del y by del x आएगा, तो ये वाले पोर्शन पे भी स्लोप वही आएगा क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन हो गया, ठीक है। तो ये वाला जो y equals to m x plus c सीधा स्ट्रेट लाइन है, इसमें स्लोप हर जगह पे समान है, एकदम इक्वल स्लोप है। अब एक दूसरा केस देखते हैं। सपोज एक ग्राफ है याद है हम लोग क्या सीख रहे हैं? डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन मतलब y का चेंज होगा, एक फंक्शन का चेंज होगा विथ रिस्पेक्ट टू x और समथिंग अदर वेरिएबल। ओके, अब देखिए सपोज आपका ग्राफ है इस टाइप का कुछ। अब देखिए इधर जो स्लोप है, स्लोप भी चेंज हो रहा है। ये हो गया हमारा x, ये हो गया हमारा y, ठीक है। इधर देखिए स्लोप का स्लोप भी इधर एक स्लोप है, इधर एक स्लोप है। जितना हम आगे जाएंगे मतलब x से जितना इधर बढ़ते जाएंगे स्लोप देखिए स्टीपर हो जा रहा है, ठीक है। तो इस केस में क्या है, इधर इस पॉइंट पे एक स्लोप मिल जाएगा, इस पॉइंट में स्लोप मिल जाएगा, इस पॉइंट में स्लोप मिल जाएगा, इस पॉइंट पे एक स्लोप मिल जाएगा ना। तो इसको इस केस में क्या करें हम लोग, इस केस में हम लोग देखते हैं, देखते हैं इंटस इंस्टेंटेनियस स्लोप क्या है, ठीक है। एकदम एक पॉइंट पे सपोज ये वाला पॉइंट जो है, इधर हम लोगों को एक स्लोप देखना है, ये वाला है एक्स पॉइंट, एक्स वन या कुछ भी समझ लीजिए आप लोग। तो इधर अब इस पॉइंट पे स्लोप मेजरमेंट करने के लिए आप लोग इधर एक ऐसे लाइन ड्रॉ कर दीजिए इस पॉइंट से, ठीक है। अब देखिए इधर आप लोग अगर वही डेल एक्स डेल वाई इस पॉइंट के लिए मेजरमेंट करेंगे तो इस पॉइंट पे स्लोप मिल जाएगा। अब देखिए ये तो थोड़ा कर्वी नेचर का हो गया, तो ये थोड़ा डिफिकल्ट प्रॉब्लम है। तो हम लोग क्या करते हैं, del y by del x ये हम लोग लेंगे, पर एक काम करेंगे, हम लोग देखते हैं ये वाला जो एक्स का चेंज है ना डेल एक्स, इसको हम लोग जितना छोटा समझ सकते हैं वही समझ लेते हैं। मतलब हम लोग सोच लेते हैं कि limit delta x tends to zero, मतलब कितना छोटा समझ सकते हैं एक्स का चेंज, उसको आप समझ लेते हैं हम लोग। समझने के बाद मतलब हम लोग जीरो तक समझ लेते हैं, नेगेटिव कैसे समझेंगे, तो हम लोग सोचते हैं कि चेंज ऑलमोस्ट हुआ ही नहीं। तो उसके लिए y का कितना चेंज हुआ, अब y क्या है, y हम लोगों का फंक्शन है जो f ऑफ एक्स है, ठीक है, y हो गया हम लोगों का फंक्शन। तो डेल्टा y हम लोगों का क्या आ जाएगा, डेल्टा y एक्चुअल हम लोगों का है f of x plus del x, delta x change के लिए ही तो डेल्टा y चेंज है ना, माइनस एफ ऑफ एक्स, मतलब del y by del x हम लोगों का है f of x plus del x minus f of x by delta x. Okay, मतलब हम लोग क्या लिख सकते हैं, जो स्लोप है एक्चुअली डेल्टा वाई, मतलब वाई का चेंज है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। अगर हम limit del x tends to zero ले ले तो मतलब हो जाएगा del y by del x equals to, that implies that limit del x tends to zero f of x plus del x minus f of x by delta x. इसको ही हम लोग कहते हैं derivative of y with respect to x, ठीक है। यही जो dy by D x लिखे हैं ना हम लोग, ये इसका मतलब dy divided by d x ऐसा कुछ नहीं है। इसका मतलब है derivative of y with respect to x. Y क्या है? Y is a function of x. कब होगा ये वाला सिचुएशन? जब limit delta x tends to zero होगा, ठीक है। अब यही जो क्या है, ये है rate of change of y with respect to x, ठीक है। इसको हम कहते हैं derivative. तो इसको हम कहेंगे derivative of y with respect to x. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, dy dx को हम लोग y prime लिख सकते हैं, y dot ऐसे लिख सकते हैं, f dash x ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हम लोगों का derivative का थोड़ा बहुत फिजिकल सिग्निफिकेंस। मतलब क्या हो गया कि एक फंक्शन होगा, एक फंक्शन के उसके जो वेरिएबल है उसके रेस्पेक्ट से कितना चेंज होगा वो फंक्शन, ठीक है। यही हो गया हमारा derivative. अब थोड़ा बहुत एक दो आ, आ, ये है फंक्शन है जिसके लिए हम लोगों का derivative क्या होगा वो आप लोग थोड़ा आ, क्या ये कर लेंगे, हम लोग थोड़ा रट्टा ही बोल लीजिए इसको, प्रॉब्लम सॉल्व करने में आसानी होगा, ठीक है। जैसे कि पकड़ लीजिए d by d x of x to the power n, फिर से बोल दिए इधर मतलब y equals to f of x, function क्या हो गया x to the power n। ये अगर फॉर्मूला है, फॉर्मूला क्या है इसका, ये करेंगे तो n x to the power n minus one, ये फॉर्मूला है सिंपल सा। जैसे कि एक एग्जांपल है d by d x x to the power four ऐसा आ गया, तो क्या होगा फोर आ जाएगा, एक्स फोर माइनस वन मतलब फोर एक्स क्यूब, ओके। और एक देख लेते हैं, थोड़ा बहुत ये बहुत हम लोगों में physics में लगेगा, फिजिकल सिग्निफिकेंस तो आप लोग समझ ही गए हैं, कोई दिक्कत होगा तो बोलिएगा। अच्छा, जैसे कि दूसरा है d y d x a x to the power n. अब देखिए ये क्या है, ये है एक कांस्टेंट, ठीक है, तो कांस्टेंट बाहर आ जाता है, फिर d by d x x to the power n, मतलब x to the power n तो आप लोग जानते ही है फार्मूला क्या है, ये है। जैसे कि एक हो गया suppose d by d x three x to the power four हो गया, तो इसका क्या हो जाएगा, थ्री आ जाएगा, d by d x x to the power four. अब x to the power four का तो आप लोग देख ही चुके हैं, तो ऐसे ही सिंपल है। दूसरा एक फॉर्मूला देखते हैं, d by d x sine x का क्या होता है derivative, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि डी साइन एक्स को हम डिवाइड कर रहे हैं डी एक्स से, ऐसा नहीं है। ये एक मशीन है, ठीक है, इसके अंदर आप कुछ भी डाल दीजिए, ये दूसरा कुछ प्रोडक्ट आपको निकाल के देगा, ठीक है। सपोज चावल कूटने का मशीन है, आप जो धान होता है, रॉ राइस होता है, उसके अंदर डाल दिए, ये चावल चावल होके बाहर आ गया, इस टाइप का कुछ है, ठीक है। तो साइन एक्स को आप derivative के मशीन में डाल देंगे तो निकाल देगा कॉस एक्स। फिर d by d x of cos x को डाल देंगे इस मशीन के अंदर तो निकाल देगा माइनस साइन एक्स, ठीक है। और एक दो फॉर्मूला देख लेते हैं। डी बाई डी एक्स अगर आप टेन एक्स करेंगे तो वो निकाल देगा सेक स्क्वायर एक्स। ऐसे करके कुछ फार्मूला है, आपको किताब में मिल जाएगा, ये सब फार्मूला हम लोगों का थोड़ा काम आएगा, ठीक है। और एक चीज़ जान लेते हैं, अगर आप derivative करेंगे एक कांस्टेंट नंबर का, सपोज चार हो गया, तो वो निकाल के देगा जीरो, ठीक है। तो ये सब derivative का कुछ इजी फार्मूला हो गया। अच्छा, कोई सपोज एक ये हो गया कि मतलब suppose d by d x हो गया और एक फंक्शन हो गया हमारा कांस्टेंट हो गया, फिर जी ऑफ एक्स, ये भी एक फंक्शन हो सकता है, f of x function g of x function हो सकता है, फिर सी बाहर आ जाएगा, d by d x g of x, ये हो गया हमारा कुछ फॉर्मूला, ठीक है। प्रॉब्लम्स हम लोग जब फिजिकल मतलब physics में कुछ प्रॉब्लम्स करेंगे तब इसका एप्लीकेशन देखेंगे। आगे हम लोग एक चीज़ में आते हैं, अब हम लोग सीखते हैं थोड़ा इंटीग्रल calculus क्या है। देखिए integration, अब देखिए derivative या डिफरेंशिएशन थोड़ा बहुत समझ ले, हम लोग जान लिए कि एक फंक्शन है उसका रेट ऑफ चेंज क्या होगा, वही हो गया हम लोगों का derivative. अब integration क्या है, derivative का ठीक ऑपोजिट जो कॉन्सेप्ट है वही हो गया हम हम लोगों का integration. मान लीजिए d by d x f of x हम लोगों का आ गया एफ ऑफ एक्स मान लेते हैं, तो हम लोग कहेंगे कि integration of f of x d x, इसको ऐसे लिखा जाता है, ठीक है। ये वाला है integration का साइन, ये है एक function with respect to d x, इसका मतलब है एक्स इक्वल्स टू ये निकल के बाहर कर देगा एफ ऑफ एक्स। देखिए एफ एक्स का derivative हम लोग अगर करें तो अगर हम लोगों को कैपिटल एफ एक्स मिलता है तो कैपिटल एफ एक्स को अगर integration करेंगे हम लोग तो मिल जाएगा एफ ऑफ एक्स। इसको कहते हैं integration of f of x with respect to x. Okay, अब वही बात हो गया। थोड़ा इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस जानते हैं हम लोग क्या है एक्चुअली। देखिए integration physical significance, अच्छा अब देखिए सपोज ये हो गया हम लोगों का एक्स एक्सिस, ये हो गया हम लोगों का वाई एक्सिस, ये हो गया एक कर्व, ठीक है। ये है y equals to f of x, एक फंक्शन। मतलब जब x अपना वैल्यू देगा, x, x के इस वैल्यू के लिए y का वैल्यू इतना, x के इस वैल्यू के लिए y का वैल्यू इतना। थोड़ा मैं पेन चेंज कर लेता हूँ, आप लोग आसानी होगा। हाँ, x, x जब ये वैल्यू देगा y तब ये वैल्यू देगा, x जब ये वैल्यू देगा y तब ये वैल्यू देगा, तो हो गया ना कि y x का एक फंक्शन है, ठीक है। X जब ये वैल्यू देगा y तब ये वैल्यू देगा। अब integration का फिजिकल सिग्निफिकेंस हुआ क्या एक्चुअली, देखिए इसको ना हम थोड़ा कुछ पोर्शन में ऐसे ऐसे डिवाइड कर लेते हैं, हम्म, ऐसे ऐसे डिवाइड कर लीजिए इसको पोर्शन में। सपोज ये हम लोगों का एक पॉइंट है, ये ए और दूसरा पॉइंट है बी। हम लोगों को बोला गया कि what is the area Under the curve, under the curve अब कितना से कितना तक, ए टू बी, एक्स का वैल्यू, एक्स का वैल्यू ए से बी तक, ए से बी तक हम लोग लेंगे तो ये वाला एरिया जो है ये हम लोगों का कितना आ जाएगा। अब देखिए हम लोग दो काम कर सकते हैं। आप लोग समेशन देखें, एक समेशन सम सिग्मा जो साइन होता है समेशन, हम लोग ना जितना छोटा हो सके, जितना छोटा उतना छोटा ऐसे ऐसे लाइन ड्रॉ करेंगे। तो देखिए आप समझ लीजिए ये वाला एक बहुत छोटा लाइन, मतलब छोटा, छोटा सेक्शन है। तो देखिए सेक्शन जितना छोटा होगा, मतलब ये तो, ये सब क्या है, ये सब तो डेल एक्स है ना, मतलब एक्स का चेंज इधर से इधर कितना चेंज हुआ है, ये सब तो एक्स का चेंज हुआ ना, ये सब हम लोगों का, हाँ, ये सब हम लोगों का हो गया एक्स का चेंज, ये वाला एक एक्स का चेंज, ये वाला एक एक्स का चेंज। तो एक्स का चेंज को आप जितना छोटा समझ सकते हैं समझ लीजिए। सपोज डेल्टा एक्स कितना छोटा समझेंगे, टेंड्स टू जीरो, मतलब जितना छोटा हो सके। अब अगर जितना छोटा समझ लेंगे तो कितना पोर्शन में इसको डिवाइड कर सकते हैं। सपोज ये जो डिवाइड किए ए टू बी, ए से बी तक अपना आप शायद एन टेंड्स टू इन्फिनिटी, मतलब बहुत सारे पोर्शन में इसको डिवाइड कर लिया, वही तो मतलब हुआ del x tends to zero, मतलब बहुत छोटा छोटा पोर्शन हो गया, मतलब एन पोर्शन में डिवाइड कर लिया, वो एन हो गया ऑलमोस्ट इन्फिनिटी। ठीक है, अब इस केस में क्या हुआ, देखिए इस केस में हर एक जो सेक्शन है, ये वाला, ये वाला जो सेक्शन हो गया ना, जितना छोटा समझ सकते हो समझ लीजिए, जितना पतला, तो ये सेक्शन देखिए एक एक रेक्टेंगल हो जाएगा ना, एक एक रेक्टेंगल हो जाएगा ये सब सेक्शन। ध्यान से देखिए, जितना छोटा आप लग रहा है कि ये वाला तो थोड़ा कर्व ही है, नहीं, आप बहुत छोटा समझिए, जितना छोटा, फिर देखिए एक एक सेक्शन एक एक रेक्टेंगल हो जाएगा। ठीक है, अब एक रेक्टेंगल का सपोज ये वाला चेंज है डेल्टा एक्स आई, ये वाला, तो एक रेक्टेंगल का एरिया कितना आ जाएगा, सपोज ये वाला चेंज हो जाएगा आपका, ये तो वाई का चेंज हुआ ना, वाई का चेंज हो गया ये वाला, मतलब फा-, वाई मतलब क्या, एफ ऑफ एक्स, तो डेल्टा एक्स आई ये वाला चेंज है, डेल्टा एक्स आई कौन से पॉइंट में, ये वाला पॉइंट एक्स आई होगा तो ही तो ये वाला चेंज डेल्टा एक्स आई होगा। तो ये वाला जो काला, ये जो काला वाला है, ये वाला, ये वाला, ये वाला रेक्टेंगल का एरिया कितना आ जाएगा, एरिया इतना नहीं आएगा क्या, F of X I into delta X I, यही आ जाएगा ना कि एक लेंथ हो गया, ये वाला एक ब्रेथ हो गया, तो मल्टीप्लाई कर दिया। तो आप लोग कितना सेक्शन में इसको डिवाइड किए, n tends to infinity section में आप डिवाइड कर दिए। अब सब रेक्टेंगल का, हर एक रेक्टेंगल का आप लोग एरिया अगर सम कर देंगे तो क्या मिल जाएगा, तो ए से बी तक ऐसे लिखते हैं, ए से बी तक पूरा ये जो कर्व है हम लोगों का, इसके नीचे जो एरिया है ये मिल जाएगा ना। तो हम लोग लिखेंगे एन टेंड्स टू इन्फिनिटी, ठीक, सॉरी ये वाला इधर एन टेंड्स टू इन्फिनिटी ऐसे लिखेंगे, सॉरी इसको थोड़ा इधर मॉडिफाई करके लिखते हैं हम लोग। हम्म, हाँ, तो ये वाला क्या हो गया हम लोगों का, देखिए टोटल समेशन। अब कि, क्या समेशन हो जाएगा, limit n tends to infinity a n equals to one to, अरे थोड़ा एक मिनट, ये वाला आई तो वेरिएबल है ना, तो इधर ए नहीं होगा, इधर i equals to one two हो जाएगा इन्फिनिटी। ये लिमिट को आप और क्या देख सकते हैं, और एक लिमिट दे सकते हैं delta x tends to zero, ठीक है। तो ये वाला तो क्या लिखेंगे हम लोग फिर बाद में, बाद में देखिए ऐसे लिखा जाता है। तो हम लोगों का आ गया limit n tends to infinity summation of i equals to one to n f of x i, ठीक है, डेल्टा एक्स आई, ये हो गया हम लोगों का पूरा जो एरिया होगा ए से बी तक, उस एरिया अंडर द कर्व, इसको हम लिख सकते हैं ऐसे, ए से बी तक फंक्शन क्या था, f of x d x, ठीक है। यही हो गया हम लोगों का integration with respect to x, किसका, वाई का। वाई क्या है हम लोगों का, f of x, area under the curve a to b. देखिए इधर एक लिमिट फिक्स है ए से बी तक, मतलब ये हो गया हम लोगों का एक डेफिनाइट इंटीग्रल, ठीक है। अब इनडेफिनाइट जब होगा तब क्या होगा, तब सिर्फ ऐसा रहेगा, कोई लिमिट नहीं रहेगा, f of x d x. अब कुछ फॉर्मूला है, तो देखिए दो चीज़ हम लोग सीख लिए, एक चीज़ तो सीख लिया हम लोग derivative क्या है, d y by d x ऐसे लिखते हैं, मतलब y का चेंज होगा उस रिस्पेक्ट टू x। Derivative मतलब हम लोग डिवाइड कर रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है। और integration क्या हो गया हम लोग का, integration y d x ऐसे भी लिख सकते हैं, और integration f of x d x ऐसे लिख सकते हैं। ये हो गया हम लोगों का integral with respect to x. अब कुछ, uh, इसका भी कुछ फॉर्मूला है, कुछ फॉर्मूला हम लोगों को याद रखेंगे तो आसानी हो जाएगा। जैसे कि integration x to the power n d x का क्या होगा, इसका हो जाएगा x to the power n plus one by n plus one plus c. C एक कांस्टेंट है, इंटीग्रल कांस्टेंट इसको कहा जाता है, ठीक है। अब कांस्टेंट क्यों आता है, अब एक चीज़ थोड़ा बहुत देख लीजिए। Suppose d by d x अगर हम लोग x to the power five का करते हैं तो क्या आ जाएगा, five x to the power four. अब देखिए अगर हम लोग अब d by d x x to the power five plus c, c क्या हो गया, सी हो गया कांस्टेंट, इसका करेंगे क्या होगा, तो पहले हम लोग करेंगे d by d x x to the power five plus d by d x x to the power c, तो ये तो आ जाएगा five x to the power four. अब कांस्टेंट का derivative क्या होता है, हम लोग जानते हैं जीरो होता है, तो इसका भी derivative करेंगे तो आ जाएगा five x to the power four, इसका भी derivative करेंगे तो आ जाएगा five x to the power four. तो इसलिए अब अगर इसको अगर आप integration करेंगे तो इसके साथ कांस्टेंट आ जाता है, अगर ये इनडेफिनाइट इंटीग्रल हुआ तो। और डेफिनाइट हुआ तो आप लोग तो देख ही सकते हैं, डेफिनाइट हुआ तो आप लोग लिमिट, लिमिट आ जाएगा, फिर लिमिट के वैल्यू हम लोग पुट करने से वो मिल जाएगा हम लोगों को, ठीक है। अच्छा, तो और एक, और एक, एक दो हम लोग इक्वेशन थोड़ा देख लेते हैं। Suppose a x to the power n d x, a constant है, इसी केस में क्या होता है, ए बाहर आ जाता है, integration x to the power n d x. अब इसका तो हम लोग देख चुके हैं क्या होता है, वही होगा साइन एक्स डी एक्स, इसका क्या हो जाएगा minus cos x plus c. Integration cos x d x का करेंगे, मतलब integration integral of cos x with respect to x sine x plus c. ये सब करके कुछ फॉर्मूला है, कुछ आप लोग फॉर्मूला कोई भी किताब में मिल जाएगा, वो थोड़ा बहुत देख लेंगे तो हम लोगों को प्रॉब्लम करने में आगे आसानी होगा। तो ठीक है फ्रेंड्स, यही था थोड़ा बहुत फिजिकल सिग्निफिकेंस। यार ध्यान से देखना, मतलब, अ, derivative क्या है, इसको हम physics में अप्लाई कैसे करेंगे। ऐसा नहीं है कि, अ, हम लोग कुछ, अ, मैथ्स में सीखे, मैथ्स में सब तो बहुत सीखेंगे, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आएगा, सिर्फ कर दिए, ऐसा नहीं है। फिजिकल सिग्निफिकेंस थोड़ा जानना है तो हम लोग फिजिकल सिग्निफिकेंस तो physics में अप्लाई कर लेंगे। तो फिजिकल सिग्निफिकेंस बहुत ज़रूरी है। तो ठीक है, गुड बाय, और देखते हैं आगे थोड़ा बहुत प्रॉब्लम सीखेंगे। फिर इसके आगे जो है हम लोगों का स्पीड है, एक्सेलरेशन है, उसको लेके हम लोग थोड़ा बहुत प्रॉब्लम सीखेंगे। तो derivative और integration ये थोड़ा देख लीजिएगा, उसके बाद तो प्रॉब्लम करने में हम लोग को थोड़ा आसानी होगा। Thank you.